अच्छा, आप मेरे साथ बने रहिए। जिस तस्वीर पर यह love jihad का आरोप लगा है तनवीर पर, वो तनवीर अख्तर अब से कुछ देर पहले तक शो में जुड़े हुए थे, लेकिन पीड़ित मॉडल के सवालों का सामना होते ही तनवीर लाइव डिबेट छोड़कर भाग निकले। हमने आपको दिखाया कि वो ज्वाइन कर रहे थे, लेकिन फिर वो डिस्कनेक्ट कर गया। ranchi से जुड़ी हुई है रिपोर्टर रूपाली। रूपाली, तनवीर क्यों सवाल का प्रश्न का जवाब नहीं देना चाहते? मैंने उनको फ्रेम में देखा था और फिर वो डिस्कनेक्ट करके चला गया। क्या ये बात सही है कि तनवीर ने अपने आप को शुरू में यश करके बताया?
जी, तनवीर ने 2020 में पीड़िता से दोस्ती बढ़ाई, दोस्ती गहरी की। उसके बाद अचानक से एक दिन जो पीड़िता है उन्होंने उसका आधार कार्ड देख लिया, जिसमें साफ ये दिखा कि उसका नाम Tanveer Khan है और उसे धोखा दिया जा रहा है। तो वहीं से उसने सवाल जवाब शुरू किया, लेकिन उसी समय से प्रताड़ना का जो दौर है शुरू हो गया। तो जो पीड़िता है वो यहाँ से सीधे अपने घर बिहार की ओर लौटी और फिर से एक बार जीवन की शुरुआत करने मुंबई पहुंची। लेकिन प्रताड़ना का जो सिलसिला है वो मुंबई में भी शुरू हो गया। अभी से कुछ महीने पहले फरवरी में जो पीड़िता है उनके ऊपर जानलेवा हमला किया गया बीच चलती ऑटो में इस आरोपी के द्वारा। और आरोपी जो है तनवीर, उनसे हम लोग कनेक्टेड थे ताकि हम लोग उनका पक्ष भी जान सके।
जी।
अभी तक वो राजी थे बात करने के लिए, लेकिन जैसे उन्होंने पीड़िता की आवाज सुनी वो, वो लाइव से उठकर भाग निकले। उनका फोन बंद आ रहा है। एक घंटे पहले तक वो बिल्कुल अवेलेबल थे, हम सबसे बात कर रहे थे, हमें उन्होंने बाइट भी दी है। वो भी आरोप लगा रहे हैं।
हम्म। अच्छा रूपाली रुकिए, मुझे लग रहा है तनवीर जुड़े हैं हमारे साथ। तनवीर नमस्ते। आप पर काफी सारे आरोप लगे हैं, सबसे ज्यादा कि आप धर्म परिवर्तन पर किसी को मजबूर कर रहे थे, ब्लैकमेल किया आपने और किसी को शारीरिक चोट पहुंचाकर।
पहले सबसे पहले मेरी बात सुनिए सर, पहले सबसे पहले मेरी एक
और मैं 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 बस आपसे कह रहा हूं कि ये सारे आप पर आरोप हैं, आप अपना अपनी बात कहिए।
पहले सबसे पहले मेरी बात, आपने बोला कि डिबेट से मैं भाग गया। मैं नहीं नहीं आपने बोला ओके, सबसे पहले मैं डिब, मैं डिबेट में हूँ, दौड़ा नहीं हूँ, मैं फ्रॉड नहीं किया मैंने, और अभी तक आप लोगों ने आरोपी बना दिया मुझे, मैं आरोपी भी नहीं हूँ।
आप अपनी जी जी ठीक है, ठीक,
पहली चीज, अभी ये केस है, इसके ऊपर सजा होगी, फैसला होगा, कोर्ट है यहाँ पे, प्रेस मीडिया के पास इतना राइट नहीं कि मुझे आरोपी करते पाए आपको।
हम्म जी हम्म हम्म मैंने ये कहा कि आप पर आरोप है।
दूसरी चीज, मैं भागा नहीं, आपने बोला भगौड़ा, भगौड़ा नहीं हूं मैं, मैं पूरा आपकी लड़की ने बोला कि मैं बड़ा ऑफिस भाग गया हूं, मैं कर, मैं काम पूरे इंडिया में करता, मैं ओवर पूरे वर्ल्ड में काम करता हूँ।
हम्म ठीक है, आप भगोड़ा नहीं है,
मेरी Model साठ हजार लोग हमारे पास में।
ठीक है। तो तनवीर अब आप लाइव हैं, आप लाइव हैं, अब आप लाइव हैं, अब अब आप थोड़ा अब आप अब आप थोड़ा अब आप थोड़ा शांत हो जाइए, अब आप अपना पक्ष रखिए।
उस लड़की से आपने आपको बॉम्बे किसने लेकर गया था? जी जी
मैं आपसे पूछ रहा हूं, आप पर यह आरोप लगे हैं। आरोप पहला ये कि आपने अपना नाम बदलकर किसी लड़की को झांसा दिया और आपने अपना असली नाम उसको नहीं बताया।
जी हम्म
दूसरा आप पर यह आरोप है कि आपने उसको धमकी दी, उसको ब्लैकमेल किया और आपको उसको प्रताड़ित किया।
हम्म, मैं बता रहा हूँ, मेरा नाम Tanveer Khan है, पूरी दुनिया जान, और उसके साथ छह लोग करते थे, सारे जानते थे कि मेरा नाम तनवीर, उसको कैसे पता ये उसके वो झूठ बोल रही है, बहुत ब्लेम है, बहुत ब्लफ है इनके पास में।
जी, अब आप अपनी बात बताइए कि हुआ क्या था ये। हम्म हम्म
की बात हो रही है, सिर्फ झूठ।
हम्म आपका बैंडविड्थ खराब है तनवीर, अगर आप कहीं मोशन में हैं, गाड़ी चला रहे हैं या गाड़ी में बैठे हैं तो गाड़ी को साइड में रोकिए, क्योंकि अगर आप मोशन में हैं तो बैंडविड्थ खराब है।
नहीं नहीं मैं से
हाँ जी जी, अब आप बोलिए।
नहीं नहीं मैं मैं रुक गया एक जगह में बात कर रहा हूँ मैं।
जी, अब आप अब आप बोलिए।
वो सारे एलिगेशन बेबुनियाद हैं, सारे एलिगेशन बेबुनियाद हैं। इसके पीछे एक जो बंदा है वो काम कर रहा है, उसका नाम सरबजोत सिंह है, जो मानवी राज सिंह का भी बॉयफ्रेंड है, करंट बॉयफ्रेंड, और वो सरबजोत सिंह किलर है।
हम्म
सिद्धू मूसा वाला केस में वो जेल जा चुका है और वो इसको सारी चीजों के लिए बोल रहा है कि उसको पता था कि मैं इसको, ये लड़की ने खुद बोला भी आपके सामने कांटेक्ट में, और कांटेक्ट का एक रूल होता है, तीन साल के लिए हमारे साथ कांटेक्ट में थी, तो मैं उसको रोकता था, ये मत करो वो मत करो, because उससे तुम्हारी इमेज खराब होगी। जब एजेंसी वो जब ranchi में रहती तो ranchi में रहने के लिए वो कंपनी ने दिया था। बॉम्बे में भी उसने बोला मैंने घर के लिए ऑफर किया था, हाँ मैंने किया था, because हमारे मॉडल्स रहती हैं हमारे पास में, हम उनको रहने की जगह देते हैं, ठीक है।
हम्म हम्म
इसमें कोई गलत बात नहीं थी कि अपने मॉडल्स को लोग दे रहे, because मैं उनसे अर्निंग करता हूँ। और ये सब के पीछे सरबजोत सिंह है, जो सिद्धू मूसावाला के केस में एक बार जेल भी जा चुका और इसका वो करंट बॉयफ्रेंड।
हम्म। पर पर देखिए देखिए वो तो उनका निजी डिसीजन है कि वो किसके किसके साथ सरोकार रखना चाहती हैं और किसके साथ नहीं। पर तनवीर, आप पर नहीं, आप पर आपने नहीं, आप पर आरोप, देखिए आपके आपके ऊपर जो एलिगेशन है उस पर आप जवाब दीजिए।
नहीं नहीं, किसी के साथ भी रहे वो, वो चीज एलिगेशन है।
सबसे पहला एलिगेशन कि आपने अपना नाम छुपाया, दूसरा एलिगेशन आपने इसको डराया, धमकाया और इसको बदनाम करने की कोशिश की सोशल मीडिया पर या फिर इनको ब्लैकमेल करने की कोशिश की, क्या यह सच है?
नहीं, मैंने नहीं छुपाया, मैं हाँ नहीं, बिल्कुल गलत है। मेरा नाम Tanveer Khan है, पूरी दुनिया Tanveer Khan के नाम से जानती है। कोई भी मुझे मैसेज करता है तो Tanveer Khan. जब मैंने भागलपुर में शो किया था 2018-17 में, उसके बाद ये लड़के ज्वाइन किए थे, वो क्लिप अभी भी हमारे पास News18 में भी चली थी और जी न्यूज में भी थी, वो क्लिप ऑनलाइन अवेलेबल होगी, हमारे यूट्यूब चैनल पे भी होगी, जिसमें मैंने बोला था मैं Tanveer Khan हूँ और मुझे भागलपुर आकर बहुत अच्छा लगा।
हम्म हम्म हम्म
ये लड़के भागलपुर के, उसके बाद ही मेरे पास ज्वाइन किया इसने।
हम्म दूसरी बात मैं आपसे जानना चाहूंगा कि तो क्या आपका इनसे शादी का इरादा था?
तो ये बात कि मैंने यस बोल के इनसे मिला, वो
क्या आपने कोई ऑफर दिया इनको 50 परसेंट पार्टनरशिप का?
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, नहीं नहीं नहीं, हाँ फिफ्टी परसेंट ऑफर जो आपने अभी देखा उनका, वो आपने देखा होगा, उसमें क्या लिखा हुआ, द अर्निंग बाय यू.
हम्म
मेरे पास वो काम करती थी, मेरी कास्टिंग देखती थी और सोशल मीडिया हैंडल करती थी। उनके पास पूरी टीम थी जिसमें उनके माँ, मम्मी, उनका भाई, उनका भाई की गर्लफ्रेंड, उनके मामा, उनके मामा का पूरा परिवार और बहुत सारे दोस्त इनके काम करते थे, ठीक है।
हम्म
वो सबको मैनेज मानवी राज ही करती थी और उस सबको मैनेज मानवी राज करती थी। और मानवी राज जब बॉम्बे गई तो बॉम्बे में एक के बंदे ने उनको बोला, राहुल नाम का, कि मुझे अपना डेटा दे दो और क्या तुम उसमें चार पांच लाख रुपए वो तो कमाता है, हम लोग यहाँ पे बॉम्बे में दस बीस लाख कमाएंगे, उसमें तुम्हें देंगे। तो इसने उसको डेटा देने की कोशिश की थी। तो जब मुझे पता चला तो मैंने उन सारे बंदों को जो इनके साथ काम करते थे हमारे साथ, सबको एक साथ काम से निकाल दिया।
हम्म
जितने भी चालीस लोग इनके मानवीय के इनसे करते थे, तो मैंने उन सबको हटा दिया।
तो इसने बोला नहीं मैंने कोई गद्दारी नहीं की है। तो मैंने कहा चलो ठीक है। उस टाइम मैंने इसको परेशान किया था फाइनेंशियल लॉस के कारण कि मेरा पाँच छह लाख रुपए हर मंथ का लॉस हो गया था, हो रहा था।
हम्म
तो मैंने इसको बोला तुम्हारा जो भी लॉस है उसको रिकवर करना पड़ेगा। तो इसके बदले में मैंने उनको एक एफिडेविट बना के दी थी, मेरे कारण अब आपको और मैं आपको और आपके फैमिली को परेशान नहीं करूंगा, क्योंकि वो सारे लोग काम करते थे मेरे पास, तो मैंने सबको टॉर्चर किया था एक तरीके से कि मेरे को जो लॉस हुआ मेरा रिकवर करिए।
हम्म हम्म पर आपने कभी इनको जान की धमकी नहीं दी, इनको धर्म परिवर्तन करने पर मजबूर नहीं किया, ये नहीं कहा कि तुम वो सब छोड़ दो मेरे से शादी कर लो, ये सब ये सब आप पर आरोप है।
नहीं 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 सर, नहीं नहीं, सारी बेबुनियाद बातें हैं, सारी बेबुनियाद बातें हैं। अच्छा एक बार उनसे पूछे मेरी लास्ट टाइम बात कब हुई थी उनसे,
हम्म उनका यह कहना है कि फरवरी 2023 में आप आप इनके घर वर्सोवा गए, जहां पर इनको बाहर घसीट कर लेके जाने की कोशिश की और आपने इनके दोस्त को भी बहुत सारे खरी खोटी सुनाई जो इनकी रूममेट थी वर्सोवा में।
उनसे लास्ट टाइम हमारी बातें कब हुई सर? ये अपने घर में जो वर्सोवा में रहते थे, वर्सोवा में ये तीन चार लड़कों के साथ रहती थी सर।
हम्म
वहां पे मैं कैसे जाऊंगा अकेले वहां पे? वो तीन चार लड़कों के साथ रहती थी वो अपने फ्लैट में, और ये लड़की रहती है और एक इसकी फ्रेंड रहती थी। वहां पे जाने की आपकी हिम्मत किसी को नहीं होगी, सारे गुंडे और सारे मर्डरर रहते हैं वहां पे, सारे क्रिमिनल माइंडेड लोग हैं।
हम्म तो आप कह रहे हैं आप नहीं गए, पर आरोप यह है कि आप आरोप यह है कि आप गए।
और वहां पे
अच्छा, एक ऑडियो में सुनाना चाहता हूं आपको,
मैं गया, मैं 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 उनके पास गया था, मैं गया हूँ, लेकिन इसलिए कभी नहीं गया कि मैं इनको मारूंगा।
आप गए थे। हम्म
हाँ, ऐसे गया था मैं पहले जब पहले जब उनको बॉम्बे शिफ्ट किसने कराया उनसे पूछिए, बॉम्बे एजेंसी ने लेकर गया था, मैं खुद लेकर गया था।
हम्म
मैं वियतनाम जा रहा था, मैंने कहा चलो मैं तुमको बॉम्बे छोड़ दूंगा।
हम्म तो आप लेके गए थे बॉम्बे, ये आपका कहना है। एक ऑडियो है, उसके बाद मैं आ, आ, इनसे पूछूंगा कि आप जो कह रहे हैं वो सही है कि वो जो आरोप लगा रही है वो सही है। ये ऑडियो आपका है कि नहीं, आप मुझे बताइए, और ये कब की, कब की बात है मुझे बताइए, क्योंकि इसमें आप किसी को धमकी देते हुए सुनाई दे रहे हैं। अगर ये आपकी आवाज है तो ये ऑडियो सुनिए, बताइए तनवीर,
मैंने मैंने
मेरा कुछ होगा तो हम कुछ नहीं करेंगे, निकल जाएंगे बाहर, किसी को भी ठोक देंगे फिर। ऐसा थोड़ी ना कि ऐसे कोई आराम से फ्री में कोई किसी को फंसा देगा, निकाल देगा। जब हम फंसेंगे अच्छी तरह से तो हम अच्छा से फिर देख लेंगे। तो देख रहे हैं कि घर पर पहुंच जैसे पुलिस एक बार मिल जाए, तो इससे बहुत गलत हो रहा है।
बताइए तनवीर, ये आपकी आवाज है?
नहीं, ये मेरी आवाज नहीं है, लेकिन जिसने भी बोला है वो यही बोल रहा है कि उसके साथ गलत हो रहा है तो गलत को बर्दाश्त नहीं करेगा। मेरी आवाज नहीं है ये।
ये आपकी आवाज नहीं है, आप कह रहे हैं ये आपकी आवाज नहीं है। अच्छा, मैं जरा उनसे, महिला से पूछता हूं, आपने तनवीर की दलीलें सुनी, आप बताइए क्या कहेंगी आप?
नहीं।
हाँ हाँ जी, मेरी मुझे आवाज़ आ रही है क्या?
मैं बस आपसे पूछ रहा हूं, तनवीर का कहना है कि बॉम्बे आपको तनवीर लेके गया, उसका ये कहना है कि आपने आ, उसके साथ जो कॉन्ट्रैक्ट थे उसको वायलेट किया, इसीलिए वो आपको परेशान कर रहा था। उसने कभी भी अपना धर्म उससे आपसे नहीं छुपाया, और उसका ये आरोप है कि आप अब जिसकी संगत में है या जिनके साथ आपका सरोकार है वो आपसे ये सब कुछ करवा रहे हैं।
पूरी मोबाइल नंबर भी इसका नहीं है क्या?
मुझसे कोई कुछ करवा नहीं रहा सर। मेरे परिवार वालों को बहुत परेशानी हुई इसकी वजह से, मेरी इज्जत खराब की गई है। मुझे हर जगह मैं जहाँ काम के लिए जाती थी वहाँ से मुझे प्रॉब्लम इसकी तरफ से क्रिएट किए गए हैं।
आपको मेरी आवाज आ रही है सर?
मेरे ये मुझे कुछ मैसेजेस आते थे कि ये जो है एक लड़की की आईडी बना के, अपनी भी आईडी से बहुत बार इसने यश मॉडल्स की जो आईडी है इंस्टाग्राम पे, उस आईडी से इसने बहुत सारे पोस्ट किए हुए हैं और मुझे जो मैसेजेस वगैरह आते हैं वो मैसेजेस हैं मेरे पास, मेरे पास सारे प्रूफ हैं।
हेलो।
आप तनवीर अख्तर खान को बोले कि अगर वो जो बात बोल रहे हैं उनकी वो प्रूफ भी देना। वो मेरे घर आए थे, मेरी जो रूममेट मेरे साथ में थी जिसके साथ ये इंसिडेंट हुआ है, जिसके सामने हुआ है, उसी दिन उसी टाइम मैं वर्सोवा पुलिस स्टेशन जाके मैं इसके पीछे भागती हूँ। जब मैं पुलिस को कॉल करती हूँ तो ये इंसान भागता है वहां से, और जब मैं इसके पीछे भागती हूँ, मैं नंगे पाँव पुलिस स्टेशन जाती हूँ और वहां पे मैं कंप्लेन लिखाती हूँ। मैं जो दूसरी बार मैंने कंप्लेन की थी, इसने मेरे घर पे आके ले जाना चाहा था, इस वजह से मैंने कंप्लेन करी थी। और ये जो कंप्लेन करने के बाद ये वहां से भाग क्यों गया था और भागा क्यों जब मैं पुलिस को कॉल कर रही थी? मैं कॉल रिकॉर्ड्स निकलवा के दिखवा सकती हूँ।
हम्म, पर इसका यह कहना है कि इसका आपके साथ शादी करने का कभी इरादा ही नहीं था और कभी इसने आपसे धर्म नहीं छुपाया। जो धर्म परिवर्तन का जो आपने आरोप लगाया है वो उसे नकार रहा है तनवीर।
नहीं तो सर वो एक्सेप्ट थोड़ी करेगा। वो मुझसे पहले यश बोल के मिला, उसके बाद फिर आ, आ, मुझे पता चलता है कि वो तनवीर है। मेरी एक फोटो है जिसमें कि ऐसा लग रहा है कि मैं ऐसे नशे की हालत में हूँ, और वो फोटोज उसने कब निकाली है मुझे कुछ आइडिया नहीं है। ये सब फिर क्यों किया इसने, ये किया और फिर वो दिखाकर मुझे वो ब्लैकमेल करता आ रहा है। तो मेरे पास सारे प्रूफ हैं जो मुझे ब्लैकमेल करता आ रहा है, मेरे परिवार को करता आ रहा है और मेरे जो भी लोग जानने वाले हैं सबको बदनाम कर रहा है।
पर वो ये मान रहा है कि उसने आपको टॉर्चर किया, ब्लैकमेल किया, वो भी इसलिए किया क्योंकि आपने इसको इसको इसके बिजनेस में नुकसान किया।
एक बार मैं एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखाना चाहूंगी,
जी दिखाइए, मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी या चैनल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दिखाता, लेकिन आप दिखा रही हैं।
मैं एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी दिखाना चाहूंगी
जी।
जी। ये ये तनवीर अख्तर खान और उसका नंबर है
हम्म
मॉडलिंग एजेंसी का।
हम्म
ये वो मैसेजेस हैं जो वो मेरे परिवार के एक सदस्य को कर रहा था।
हम्म हम्म
आप, मैं इसको पॉज करके दिखा रही हूँ।
जी
ऊपर करो थोड़ा, मैं मानवी को मार के आया, दिखाओ।
हाँ,
ऊपर करो, ऊपर लेफ्ट।
सबसे ऊपर आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ।
उसने ऊपर उसने लिखा है कि मैंने मानवी को मार दिया।
सबसे ऊपर आप देख सकते हैं, मैं मानवी को मार दिया। 25 फरवरी को इसने मैसेज किया है, जिस दिन ये मुझे मारकर यहाँ जा रहा, यहाँ से जा रहा था और ये गन लेकर आया था मुझे मारने के लिए।
हम्म
और ये आप मोबाइल नंबर देख लो, ऐसा ना हो कि इसको भी ये झूठा साबित करे। ये देखो nine eight one eight zero four three double seven five, modelling agency Yash models, इसकी फोटो लगी है, पूरी डिटेल्स हैं।
हम्म हम्म। तो इसमें देखिए देखिए मैं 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 मोबाइल नंबर नहीं दिखाऊंगा या उसको नहीं पढ़ूंगा, ऑन एयर आपने कह दिया है, लेकिन तनवीर आपकी बात सुन रहे हैं शायद, तो मैं तनवीर को पूछूंगा। तनवीर, आप अब आप बताइए तनवीर, वो कह रही हैं उनके पास प्रूफ है, ये कब की बात है? आप गन लेकर वहां गए थे, आप कह रहे हैं आप मिलने गए थे।
सब सब गन लेकर जाता तो गलाता इंसान, लोग पकड़ते, गन किसी ने देखा?
हम्म
बोलने से तो कुछ भी हो, मैं बोल दूंगा मैंने ये किया वो किया।
ऑटो चालक जो था उसने मेरी जान बचाई, इसने ऑटो में मेरी जान लेने की कोशिश की।
उसने सर सबसे पहले गन से
जी
से किया, ऑटो चालक बताओ, ऑटो चालक किया, किसी ने देखा, किसी ने
सर आप, सर मैं एक ऑडियो, सर मैं एक ऑडियो सुनाना चाहती हूँ।
मॉडल है, लिसन टू मी, एक मिनट आप दोनों तरफ की सुन, दूसरी सुन रहे, मुझे
सर मैं एक ऑडियो सुनाना चाहती हूँ।
नहीं, अच्छा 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 अच्छा, एक, अच्छा एक एक आ, आप दोनों साथ में सा, साथ में ना बोले तो अच्छा आप रुकिए, तनवीर को अपनी बात कहने दीजिए, फिर आप वो ऑडियो सुनाइएगा, ठीक है जी।
मैं बोल रहा हूँ, आपने मेरी बात सुन, मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात सुनिए, हाँ हाँ मेरी बात सुन, वो उसकी सुन रहे, मेरी बात सुनिए, हाँ
तनवीर बोलिए, तनवीर बोलिए।
हाँ ठीक है,
आप पर दो तीन आरोप हैं। एक तो एक सीरीज ऑफ मैसेजेस हैं जिसमें क्या आपने फरवरी 2023 में कोई ऐसा मैसेज भेजा कि मैंने मानवी को मार दिया, वो मैसेज आपने किसको भेजा? दूसरी बात, वो आपके नंबर से आए थे तनवीर, तनवीर का तनवीर का नंबर कट गया। आप कुछ, आप एक ऑडियो सुनाने वाली थी, बताइए, तनवीर को फिर से जोड़ने की कोशिश करेंगे। जी
हाँ आ,
हाँ
तनवीर आप हैं हमारे साथ?
हाँ जी, मैं एक ऑडियो सुना रही हूँ।
आपका आपके साथ लिंक टूट गया था।
मैंने आखिरी जी मैं मैं लाइन पर हूँ, मैं आप उनसे पूछिएगा मेरी आखिरी बार उनसे बात कब हुई, ठीक है।
हाँ आप हैं तनवीर जी, ठीक है तनवीर आप बोलिए।
दूसरा क्वेश्चन कि अगर आपने कोई ज्यादती की थी, कोई भी ज्यादती की थी, तो वो मेरे साथ आपने जो उन्होंने एलिगेशंस लगाया कि मैंने उनको love jihad, अपना नाम हाइड वाइड, वो 2020 में ज्वाइन की थी, आज तीन साल के बाद, तीन साल के बाद वो जागी हैं क्या?
हम्म हम्म हम्म
ठीक है, जब ये लड़का इन जिंदगी में आता है वो सरबजोत सिंह है।
2020 के लास्ट में, 2021 के छह छह जनवरी को मैं गई थी।
अच्छा ठीक है, अच्छा।